हेलो हाय नमस्ते, welcome back to my channel again. और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल psycho_sutra पर। और आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ intelligence पे वीडियो। ये एक इंट्रोडक्टरी वीडियो है, ठीक है, ज़्यादा डीप में नहीं जाएंगे क्योंकि ड्यूरेशन भी ज़्यादा हो जाता है। मैं बेसिक बेसिक टॉपिक बताऊंगी कि intelligence आखिर होता क्या है, उसके टाइप्स क्या हैं, थ्योरीज क्या हैं, वेरी शॉर्ट में जितना सबको पता होना चाहिए, ठीक है। डीप में मैं वीडियो में बनाऊंगी, आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं अगर आपको इन टर्म्स में से आज की वीडियो में से आपको किसी पे भी एक स्पेसिफिक अलग वीडियो चाहिए, प्लीज do comment, ठीक है। So let's get started. Intelligence, intelligence होता क्या है? It is the ability to adjust with the environment, ability to learn and ability to carry out abstract reasoning, ठीक है। अब हम बोलेंगे कि, अ, budhhimata kya hoti h, या, या जो नॉर्मल लोग बोलते हैं इंटेलिजेंट, ये बहुत इंटेलिजेंट है, क्यों क्यों? हो सकता है वो उसके साइंस में अच्छे मार्क्स आ रहे हों, उसके मैथ्स में अच्छे मार्क्स आते हों, वो टॉपर हो, उसके 90% में हमेशा, हमेशा वो स्कोर करता हो, लड़का या लड़की, है ना। तो हम इस चीज़ को बोलते हैं कि इंटेलिजेंट है, ठीक है, बेसिक लेमन लैंग्वेज में यही बोलते हैं, बट ऐसा नहीं है। Main definition, the real definition of intelligence is, ये एक एबिलिटी है कि आप इन्वायरमेंट के साथ कितनी जल्दी उसको अडेप्ट करते हैं और कितनी जल्दी उसमें एडजस्ट हो जाते हैं। किसी भी इन्वायरमेंट में अच्छे से एडजस्ट करना, इस क्षमता को, इस एबिलिटी को कहते हैं intelligence, ठीक है। किसी भी चीज़ को आप किस तरीके से और कितनी जल्दी आप समझ रहे हैं, ठीक है, अलग अलग तरीकों से कैसे आप समझ रहे हैं और कितनी जल्दी उसको लर्न कर रहे हैं, कितनी जल्दी आप वो सीख रहे हैं, ठीक है, इस एबिलिटी क्षमता को बोलते हैं intelligence, ठीक है। सो ये इसका बेसिक डेफिनेशन है। अच्छा, intelligence वर्ड आया कहाँ से? इंटेलिजर से और इंटेलिजेंशिया से, ठीक है, जिसका बेसिकली मीनिंग होता है टू अंडरस्टैंड, ठीक है। iq का फॉर्मूला आपने जान, जानते होंगे। iq मतलब इंटेलिजेंट क्वोशेंट, कि मेरा iq जैसे, अ, 140 प्लस वालों का इंजीनियर्स बोला जाता है, आइंस्टाइन जी का था, है ना। सो iq निकालते हैं कैसे? I, iq का ये फॉर्मूला होता है mental age upon chronicle age, ठीक है, इंटू 100। इससे आपको आपका iq पता चलता है या मेंटल एज पता चलता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर, अ, मैंने किसी बच्चे का टेस्ट लिया, iq test, ठीक है, iq test लिया, उसमें उसका आ रहा है 75। अब 75 डालो, क्रॉनिकल एज उसका कितना है समझ लो 16 है, वो भी 16 साल का है, और हमको उसकी मेंटल एज निकालनी है कि सही चल रहा है कि नहीं, ठीक है। अब आगे एक, अ, कर्व आएगा और पूरा डायग्राम आएगा, उसमें लिखा है कि या इतने से फॉर एग्जाम्पल 0 टू 24 इडियट में माना जाता है, और 140 से प्लस वो जीनियस से माना जाता है, 109 टू 120 तक नॉर्मल एवरेज इंटेलिजेंट पीपल होते हैं। तो ऐसे पता चल सकता है। फॉर एग्जाम्पल iq में डाल दो 75, वहाँ पे वैल्यू डालो iq की जगह 75, मेंटल एज हमको निकालना है, क्रॉनिकल एज उस बच्चे की समझ लो 16 है और इंटू 100, इसको सॉल्व करेंगे हो सकता है 12 है, ठीक है। अब उसकी मेन एज है वो है सोलह साल का, लेकिन उसका दिमाग अभी तक बारह साल के बच्चे की तरह है, मतलब कि वो कम है ना, मतलब वो सही नहीं है। ज़्यादा हो तो अच्छा है, नॉर्मल हो तो ठीक है, कम हो तो दिक्कत है, ठीक है। तो उसका iq लेवल कम है। वैसे किसी का ज़्यादा आ सकता है, ज़्यादा आएगा तो वो जीनियस की श्रेणी में आ जाएगा, ठीक है, कि अपनी उम्र से पाँच दस साल आगे चल रहा है बच्चा, इंसान, ठीक है। पहला intelligence टेस्ट किसने दिया था? Alfred Binet. जब भी intelligence का नाम आएगा साइमन जी का नाम आएगा और बिनेट जी का नाम आएगा, ठीक है। इनका intelligence के फील्ड में psychology में जलवा है, ऐसा समझ लो, ठीक है। डेवलप किसने किया था ये कॉन्सेप्ट? स्टर्न ने, ठीक है। ये कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन है, ज़्यादा नहीं घुसेंगे, ठीक है। मैं स्पेसिफिक intelligence पे psychology का वीडियो लेके आऊँगी बहुत जल्द, आप प्लीज़ कमेंट करके बताना आपको चाहिए या नहीं। ये बस बेसिक है जो सबको थोड़ा बहुत पता होना चाहिए। intelligence theories कितने टाइप की होती हैं? पहला है single and unifactor theory by Alfred Binet. Single और यूनिफैक्टर थ्योरी का मतलब होता है, अल्फ्रेड बिनेट ने कहा कि एक इंसान है, उसका एक, वो इस चीज़ में, एक ही चीज़ में इंटेलिजेंट हो सकता है। फॉर एग्जाम्पल कि अ, मैं मैथ्स में इंटेलिजेंट हूँ तो बस मैं मैथ्स में ही इंटेलिजेंट हूँ, ठीक है। मेरे पास और कोई टैलेंट, मतलब और कोई किसी चीज़ में मैं इंटेलिजेंट नहीं मानी जाऊँगी, ठीक है। ये इसका जब क्रिटिसिज्म हुआ तो आया टू फैक्टर, ठीक है, two factor theory by Spearman, Charles Spearman. इन्होंने क्या कहा कि नहीं, intelligence दो टाइप की होती है, सिंगल नहीं होती, एक स्पेसिफिक होती है, एक जनरल होती है। स्पेसिफिक मतलब फॉर एग्जाम्पल कि जैसे मेरा स्पेसिफिक intelligence है जो जेनेटिक हो सकता है या जो मुझे बचपन से चाइल्डहुड इनबॉर्न टैलेंट है कि मुझे पेंटिंग करना पसंद है, मैं पेंटिंग करती हूँ, ठीक है। मैं एब्स्ट्रैक्ट, मैं एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग कर सकती हूँ, मेरा क्रिएटिव थिंकिंग है, मैं क्रिएटिव चीज़ें कर सकती हूँ, पेंट कर सकती हूँ, ड्रॉ कर सकती हूँ, ठीक है। विजुअलाइजेशन अच्छा है मेरा, इमेजिनेशन अच्छा है। तो ये सारी मेरी कि कौन से इंटेलिजेंट है स्पेसिफिक। लेकिन जनरल क्या है कि प्रैक्टिस के बाद बारह साल की स्कूल की पढ़ाई के बाद मेरा साइंस पोर्शन बहुत अच्छा है, ठीक है, या कह सकते हैं किसी का इंग्लिश बहुत अच्छी है, तो वो जनरल मतलब वो सीखने के बाद वो प्रैक्टिस से आई है, ठीक है। जनरल intelligence जो एबिलिटी है वो किसी की कुकिंग हो सकती है, किसी की टीचिंग हो सकती है, किसी के अच्छे कम्युनिकेशन स्किल्स हो सकते हैं, किसी का किसी पर्टिकुलर सब्जेक्ट में हो सकता है, ठीक है। तो ऐसे दो माने जाते हैं, ठीक है। अ, और आप बहुत सारे एग्जाम्पल दे सकते हैं खुद को। आप खुद में देखिए कि अच्छा मेरे ना एकेडमिक्स में मेरे कोई बच्चा हो सकता है, जैसे मेरे एक दोस्त है, उसकी मैथ्स बहुत, उसका मैथ्स बहुत अच्छा है, वो बहुत इंटेलिजेंट मानी जाती है क्योंकि उसकी मैथ्स अच्छी है। लेकिन अदर देखें ये तो प्रैक्टिस से आया है, ठीक है, वो अब जानती ही नहीं, पढ़ती नहीं, तो मैथ्स की सही होती नहीं। लेकिन बचपन से ही वो बहुत ही अच्छी कुकिंग कर रही है, ठीक है, और वो किसी ने उसको सिखाया नहीं, मतलब उसका स्पाइसेस के साथ और फ्लेवर्स के साथ काफ़ी अच्छा कॉम्बिनेशन है, तो वो उसके एक, वो उसका एक अलग टैलेंट है, टैलेंट है, एक अलग intelligence है उसकी, ठीक है, कुकिंग की, फूड की। सो, पहले यूनिफैक्टर हो गया, उसके बाद आया टू फैक्टर, उसके बाद आया triarchic, three factor. Three factor इसमें कौन कौन से हो सकते हैं आगे पढ़ेंगे, ठीक है। आगे मैं इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि आगे मैंने पूरा, अ, यू नो, अ, डायग्राम्स आपके लिए बनाए हैं और खोजे भी हैं, ठीक, खुद से भी बनाए हैं, कुछ पिंटरेस्ट से रेफरेंस लिए है। पिंटरेस्ट काफ़ी अच्छी ऐप है, आई मस्ट से। ओके, तो स्टर्नबर्ग आए, फिर तीसरा, फिर रेनेंजोली आए थ्योरी, जिसमें थ्री रिंग मॉडल आएगा आगे, ठीक है, जो गिफ्टेड बच्चे होते हैं, जो गॉड गिफ्ट बच्चे होते हैं उनके लिए। फिर पांचवा है, पांचवा मुझे सबसे आज तक का सबसे ठीक बढ़िया लगा है intelligence का theory, multiple intelligence theory, theory by Howard Gardner, इसके बारे में भी पढ़ेंगे, ठीक है। पहला हो, पहला हमने पढ़ लिया सिंगर, दूसरा पढ़ लिया सेकंड, और थर्ड देखेंगे स्टर्नबर्ग ट्रायर्किक थ्योरी, मतलब तीन फैक्टर। इसमें कहा है कि एक पर्सन की तीन एबिलिटीज होती है, तीन टाइप की, एनालिटिकल, क्रिएटिव, प्रैक्टिकल, ठीक है। एनालिटिकल में देखो कंपेयर कर सकते हैं, ठीक है, इवेल्युएशन हमको आता है और एनालाइज हम कर सकते हैं चीज़ों में कि ये किस तरीके से है, ये अच्छा है, ये बुरा है, ठीक है, ये कितना सही है, कितना परसेंटेज है, मतलब इस तरीके एनालिटिकल रीजनिंग वाली चीज़ है, ठीक है। तो ये एनालिटिकल intelligence हो गई हमारी। क्रिएटिव कि हम अच्छा सोच सकते हैं, हम इस चीज़ को, काफ़ी जुगाड़ू लोग को भी क्रिएटिव लोग बोला जाता है, ठीक है। हमारा एक अलग सोचने का तरीका हो सकता है, शॉर्टकट्स भी काफ़ी अच्छे होते हैं, ठीक है, हमेशा हमेशा शॉर्टकट और शॉर्ट टर्म चीज़ें ख़राब नहीं होती हैं, ठीक है। तो क्रिएटिव intelligence में फिर होता है प्रैक्टिकल, कि डेली लाइफ से आप कैसे डील कर रहे हैं, अगर आपके घर में कुछ डिस्प्यूट चल रहा है तो आप उस चीज़ को कैसे हैंडल कर रहे हो, ठीक है। Dealing with dealing with the everyday task relating to the world, social work भी हो सकता है, ठीक है। सो ये ट्रायर्किक थ्योरी हो गया, ठीक है। तो पहले में एक बोला, दूसरे में दो बोला, तीसरे में <laughs> ट्रायर्किक थ्योरी, मतलब स्टर्नबर्ग जिन्हें बोला ट्रायर्किक की बात की। फोर्थ है रेनेंजोली intelligence मॉडल, ठीक है। ये देखो, ये बनाया है मैंने आपके लिए ताकि आप बहुत ही इजीली समझ पाओ। ये तीन सर्कल है। कोई इंसान ज़्यादा क्रिएटिव हो सकता है, किसी में बहुत ही ज़्यादा कुछ करने की एबिलिटी हो सकती है, चाहे वो एडजस्ट करने की एबिलिटी हो, चाहे वो अडेप्ट करने की हो, ठीक है, सीखने की हो, सिखाने की हो, ठीक है। तो किसी में अंदर हाई एबिलिटी हो सकती है, किसी के अंदर हाई क्रिएटिविटी हो सकती है, ठीक है, और किसी के अंदर हाई कमिटमेंट हो सकता है कि अगर मैंने ये चीज़ बोल दी कि ये एग्ज़ाम में निकालूंगा या निकालूंगी तो मैं निकालूंगी ही, मैं करूंगी ही, ठीक है, हाई कमिटमेंट। लेकिन अब सोचो जब ये तीनों चीज़ें एक ही इंसान में आ जाए तो वो तो गॉड गिफ्टेड हो गया, वो क्रिएटिव भी बहुत ज़्यादा है, ठीक है, उस पर क्षमता भी बहुत ज़्यादा है और उसमें कमिटमेंट भी है कि अगर मैंने सोच लिया तो मैं करूँगी या करूँगा। ये तीनों चीज़ें जब मिलती हैं तो उसको गिफ्टेडनेस बोलते हैं, ठीक है। गिफ्टेड बच्चे होते हैं वो जिनके अंदर ये सारी चीज़ें भरपूर मात्रा में या एक इनफ मात्रा में होती हैं, ठीक है। वैसे भी आजकल के बच्चों, एक मतलब रिलेटेड नहीं है, थोड़ा बहुत रिलेटेड मैं ऐसी बात कर लेती हूँ थोड़ा सा। I want to discuss because आजकल के बच्चों को देखा है अपने, छोटे बच्चों को, पहले हम पाँच छः साल में जाके हमको जो ए बी सी डी और जो हम याद करते थे, ठीक है, पोएम्स, वो आजकल के ढाई से तीन साल के बच्चों को आसानी से याद हो जाती है। इनफैक्ट हम लोगों को अगर देखा जाए फ़ोन मिल ही गया था तब भी हम अभी तक टेक्नोलॉजी टेक्नोलॉजी से you know सीख ही रहे हैं कि ये कैसे होता है। और आजकल के ढाई तीन चार साल के बच्चे क्या कर रहे हैं, मस्त यूट्यूब चला रहे हैं, है ना, फ़ोन का अच्छा यूज़ कर रहे हैं, एडिटिंग कर रहे हैं कई बच्चे, बताओ। तो इसको फ्लिन इफेक्ट भी कहा जाता है कि जनरेशन के हिसाब से हम iq इंक्रीज हो रहा है, ठीक है। खैर ये अलग इन्फॉर्मेशन थी, मुझे लगा डिस्कस करना चाहिए तो मैंने कर लिया, ठीक है। अब नेक्स्ट है मल्टीपल intelligence. अब ये क्या कहते हैं हावर्ड गार्डनर जी, क्या कहते हैं कि इंसान के पास, ये दिखाती हूँ, हाँ, कि हमारे पास बहुत सारे intelligence होते हैं, मतलब मल्टीपल intelligence होता है। ऐसा नहीं कि एक इंसान है तो उसके पास एक intelligence होगी, दो intelligence होगी या तीन intelligence होगी, ठीक है, उससे ज़्यादा भी हो सकती है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ कुछ नाइन एग्जाम्पल दे रखा है। Visual intelligence, picture smart, linguistic intelligence, word smart, logical reasoning smart, kinesthetic, body smart, naturalistic जिसको नेचर से प्यार हो, ठीक है, नेचर का नॉलेज होता हो, म्यूजिकल नॉलेज, ठीक है, एग्जिस्टेंशियल लाइफ स्मार्ट कि मैं हुआ I am, और बेसिकली साधु संत लोग या जो स्पिरिचुअलिटी से स्पिरिचुअलिटी से जुड़े हुए हैं, ठीक है, आध्यात्मिक है। इंटर इंटरपर्सनल जो पीपल स्मार्ट होता है, कैसे बात करना है, कैसे डील करना है, सोशल वाले, ठीक है, सोशली पीपल। इंट्रापर्सनल जो खुद को समझना चाहते हो, सेल्फ विजुअल सेल्फ रियलाइजेशन वाली चीज़ें, ठीक है। तो ये कुछ नाइन तरीके की intelligence बोली गई है। देखिए ये इसमें डीप में दे रखा है, spatial visualization the three D world, naturalistic, understanding living things and reading nature, musical है, लॉजिकल, मैथमेटिकल है, इंटरपर्सनल है, ठीक है। तो ये कुछ अलग अलग टाइप की intelligence आप अपने हिसाब से देख लीजिए कि आपके अंदर कौन कौन सी चीज़ का intelligence है, ठीक है। कई लोगों में हो सकता है लिंग्विस्टिक हो और स्पोर्ट्स जो खेलते हैं वो काइनेस्थेटिक हो। कई लोग हो सकता है वो मैथ्स में अच्छे हैं और बोलते अच्छे हैं, मतलब लिंग्विस्टिक हो सकता है और लॉजिकल हो सकता है, किसी में एक दो तीन हो सकता है, ठीक है। तो ये मल्टीपल थ्योरी था ऑफ हावर्ड गार्डनर। अब दो टाइप के intelligence मतलब क्वेश्चन सुने होंगे, आजकल तो बहुत चल रहे हैं, इमोशनल intelligence एंड और intelligence, ठीक है, नॉर्मल मतलब general intelligence and emotional intelligence. अब दोनों में फ़र्क क्या है? इमोशनल intelligence पे बहुत अच्छा वीडियो पहले ही मैंने ऑलरेडी डाल रखा है, जिन्होंने नहीं देखा प्लीज़ देखो, बहुत इंपॉर्टेंट है और सबको उस बारे में पता होना चाहिए। और वैसे भी बहुत ही फेमस बुक लिखी गई है, ठीक है, Emotional intelligence by Daniel Goleman, ठीक है। आप या तो मेरे चैनल पे जाके आप देख सकते हैं, पॉजिटिव Psychology के प्लेलिस्ट में वो मिल जाएगा आपको, सबसे ऊपर या सबसे नीचे वो आसानी से मिल जाएगा, ठीक है। इमोशनल intelligence सबको पता होना चाहिए, ठीक है, कि आप हम इमोशनल से कैसे डील करते हैं। और वैसे भी आजकल तो ये कहा गया है, उस बुक का तो फ्रंट पेज पे ही लिखा गया है कि इमोशनल intelligence ज़्यादा ज़रूरी है intelligence, ठीक है। E Q is more important than I Q, क्यों है वो उस टॉपिक समझ में आ जाएगा। ये बस इंट्रोडक्टिव वीडियो है, इसलिए मैं इसमें डिटेल में नहीं जा रही हूँ, ठीक है। ओके, सो आप वो वीडियो जाके देखें, बहुत जानने को मिलेगा। फिर एक और, आजकल एआई बहुत चल रहा है, एक और टाइप की intelligence है ये, जिसको बोलते हैं हम आर्टिफिशियल intelligence. ये किस पे बेस्ड है? मशीन लर्निंग, स्पीच, विजन, ठीक है, data translation, classification, expert system है, प्लानिंग एंड ऑप्टिमाइजेशन है, रोबोटिक्स पे ये वर्क करता है, ठीक है। आजकल कहा भी जा रहा है कि आर्टिफिशियल intelligence जो है वो आ, बहुत सारी नौकरियाँ जा रही हैं उससे और जाएँगी, रिप्लेस हो जाएँगी काफ़ी सारे वर्क्स, ठीक है, काफ़ी सारे जॉब्स, बट क्यों होंगी? सारी तो नहीं हो सकती, क्योंकि आर्टिफिशियल intelligence इतना तो है कि वो इमोशन प्रिडिक्ट नहीं कर सकता, ह्यूमन इमोशंस को नहीं समझ सकता कोई भी इंसान। और वैसे भी ये बनाई चीज़, ये चीज़ बनाई ही किसने? ह्यूमन ने बनाई है ना। So that is what my personal notion on this, ठीक है। आर्टिफिशियल intelligence बहुत काम की चीज़ है, बट एक्सेस यूज़ और ज़्यादा तो पता ही है, अति अंततः क्षति। एक्सेस चीज़ तो किसी की भी, कोई भी चीज़ हो, किसी भी चीज़ का एक्सेस अमाउंट में अगर होना वो क्षति ही पहुंचाता है, ठीक है, नुकसान ही देता है। ओके, ये है, ये क्या बोलते हैं इसको? Psychology स्टूडेंट को तो समझ में आ गया होगा, एनपीसी बोलते हैं इसको, प्रोबेबिलिटी कर्व जो होता है, बेल, ठीक है, बेल कर्व। ये intelligence का है, ये देखो सामने से जा रहा है। ये इस टर्म को भी मैं डीप में नहीं जाऊँगी क्योंकि मैंने बोला ये इंट्रोडक्टिव वीडियो है, ज़्यादा डीप हो जाएगा, ठीक है। सो ये बेल कर्व है, इसको intelligence कर्व बोल सकते हैं। इसको एक्सप्लेन हम तभी कर सकते हैं जब हम डीप में इसके स्पेसिफिक videos बनाएँगे। अगर आप चाहोगे मैं बना दूंगी, ठीक है। अब ये नॉर्मल रेंज है जो मैंने उस ऊपर भी बोला था। देखो I Q zero से लेकर ten, not intelligent at all, simple storage and driver system इसमें होता है, ठीक है। पन, जिसका I Q पंद्रह हो वो वेरी लिमिटेड, ठीक है। देखो जिसका सिक्सटी टू सिक्सटी फाइव है वो बेसिक इंटेलिजेंट है, ठीक है। एट टू एटी फाइव वाले एवरेज है, हंड्रेड वाले भी एवरेज है। उस क्या क्या है उसमें स्पेसिफिक वो अंदर लिखा हुआ है। अब मैंने कहा था जीनियस वाला वन फोर्टी, देखो I Q जिसका वन फोर्टी है ना वॉब है, वन वन ट्वेंटी प्लस है वो तो बहुत स्मार्ट है, वन फिफ्टी, वन फिफ्टीन है जिसका वो स्मार्ट है, वन फोर्टी और उसके ज़्यादा जितने भी है ना, चाहे वन एटी हो या इन्फिनिटी, वो जीनियस जीनियस सुपर जीनियस हो जाता है।
ठीक है। अब iq नापने के अलग-अलग, अ, स्पेसिफिक टेस्ट्स होते हैं, iq टेस्ट काफ़ी सारे होते हैं, ठीक है। वो आप किसी साइकोलॉजिस्ट से ही करें तो ठीक है, वैसे ऑनलाइन खूब सारे आते हैं but that is not real, ठीक है, वो फालतू के ऐसे दे रखे होते हैं, या किसी आप साइकोलॉजिस्ट से ही आप वो टेस्ट करवाएँ, कोई सा भी टेस्ट हो, intelligence नहीं, अगर आपको डिप्रेशन लग रहा है तो डिप्रेशन का टेस्ट करवाना है तो एक प्रोफेशनल से ही करवाएँ, ठीक है। अब ये तो इमोशनल intelligence के 5 कंपोनेंट है, self regulation, self awareness, social skills, empathy, decision making, ठीक है। ये थोड़ा इमोशनल intelligence का पार्ट आ गया, ठीक है। ये सारी चीज़ें मैंने इमोशनल intelligence वाले में ऑलरेडी एक्सप्लेन कर रखी हैं, ठीक है। सो ओके, तो thank you so much for watching. Intelligence, ये मैंने बेसिक वीडियो इसीलिए बनाया है क्योंकि सबको ये लगता है कि इंटेलिजेंट मतलब, अ, <laughs> फॉर एग्जाम्पल मिश्रा जी का लड़का मैथ्स में उसके 95 आए तो वो बहुत इंटेलिजेंट है, ठीक है। अब फॉर एग्जाम्पल मेरी भी क्लास में एक लड़का था नाइन टेंथ में, उसके हमेशा मैथ्स में मस्त नंबर आते थे, ठीक है, बहुत ही अच्छे, 90, 95 अबाउट 99 भी आ जाते थे हंड्रेड में से कभी-कभी नाइन टेंथ में जब हम थे, ठीक है। लेकिन उस, वो उसका सिर्फ iq इससे डिफाइन नहीं कर सकते क्योंकि वो इमोशनली EQ उसका बहुत कम था, आसान भाषा में कहूँ तो, ठीक है। iq जितना भी हो EQ भी होना चाहिए, इनफैक्ट ज़्यादा होना चाहिए, ठीक है। वो इमोशनली अवेलेबल, वो अनस्टेबल था, पता है आपको, इमोशनली। काफ़ी लोगों ने आपने देखा होगा कि वो बहुत, कोई लोग होते हैं वो बहुत ज़्यादा पढ़ाई में रहते हैं, बचपन से पढ़ते रहते हैं, पढ़ते रहते हैं, बस बंद कमरे में रह के मार्क्स उनको ज़रूरी होता है, या उनके पेरेंट्स को बस मार्क्स मार्क्स करते रहते हैं और उनकी ही जॉब लगने में लेट हो जाती है। क्यों? क्योंकि उनका EQ या तो कम है या वो सोशली ओपन हुए ही नहीं है या आपने होने ही नहीं दिया है, है ना। वही कई लोग देखते हैं कि वो जो लोग सक्सेसफुल हैं आज के में, अ, जनरेशन में, वो आपने देखा हो कई बच्चों का वो पढ़ भी लेते हैं, वो डांस भी कर लेते हैं, वो हॉबीज़ क्लास भी जा रहे हैं, वो पार्टीज भी कर रहे हैं, वो पढ़ भी रहे हैं, अच्छे मार्क्स भी ला रहे हैं, उनकी अच्छी जॉब भी लग रही है। क्यों? क्योंकि उन्होंने लाइफ में बैलेंस कर रखा है। सिर्फ पढ़ना पढ़ना ज़रूरी नहीं है और सिर्फ मस्ती मस्ती ज़रूरी नहीं है। मस्ती करो, मज़े करो, पढ़ाई करो, सब कुछ बैलेंस्ड वे में होना चाहिए। तो सिर्फ एक इंटेलिजेंट, intelligence का फैक्टर हम अगर कंसीडर करें तो वो व्यक्ति इंटेलिजेंट नहीं है, ना जनरल इंटेलिजेंट ना इमोशनल इंटेलिजेंट, दोनों होना ज़रूरी है, ठीक है। और इमोशनल intelligence का वीडियो सबको देखना चाहिए, I must prefer. आप पॉजिटिव psychology मेरे चैनल पे जाइए, उसमें इमोशनल intelligence आप देख सकते हैं। और this is the introductory video of intelligence. मुझे लगा कि ये सबको पता होना चाहिए क्योंकि इंटेलिजेंट वर्ड सोच के बस एक ही चीज़ आती है, academic marks. So I thought कि इतना तो आपको पता होना चाहिए कि ऐसे ऐसे चीज़ें हैं, Psychology में, ठीक है। So thank you so much for watching. और आप अभी तक अगर बने हुए हैं please do like comment and share. बहुत मेहनत लगती है, ठीक है, इतनी सारी सालों की रिसर्च को एक छोटे से वीडियो में समेटना, ठीक है, पढ़ें, पीडीएफ बनाएं, फिर आपके लिए हम लाएं, ठीक है। So thank you so much for watching. Please do like comment and share. Comment please कीजिए, अच्छा लगा बुरा लगा लिखिए, अच्छा लगता है, it's give me you know motivate होती हूँ मैं और videos बनाने के लिए। So thank you so much for watching, see you in the next video, bye bye, thank you.